दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज के वीडियो में हम देखेंगे UPPCS मुख्य परीक्षा सामान्य अध्ययन के लिए महत्वपूर्ण टॉपिक भूजल स्तर में गिरावट और इसके प्रबंधन के उपाय। ये जो टॉपिक है ये सामान्य अध्ययन तृतीय प्रश्न पत्र जो कि अर्थव्यवस्था, पर्यावरण, आपदा प्रबंधन, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी तथा आंतरिक सुरक्षा का जो पेपर है उसके अंतर्गत आपदा प्रबंधन वाले टॉपिक या फिर भूगोल, भूगोल में भी जो फर्स्ट पेपर है कला, संस्कृति, इतिहास और भूगोल, इन दोनों प्रश्न पत्रों के लिए महत्वपूर्ण है। तो आप इसको इस ढंग से तैयार करिएगा कि ये प्रथम प्रश्न पत्र के लिए भी महत्वपूर्ण है और तृतीय प्रश्न पत्र के लिए भी। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। प्रश्न है, देखिए, भूजल स्तर में जारी लगातार गिरावट के संबंध में इसके प्रबंधन संबंधी उपाय बताइए। तो लगातार जो भूमिगत जल है हमारा, तो उसका दोहन लगातार हो रहा है, चाहे हम पेयजल के रूप में उपयोग कर रहे हैं, कृषि कार्य के लिए सिंचाई में उपयोग कर रहे हैं, अथवा औद्योगिक कारखानों के लिए जो जल की आवश्यकता है उसके लिए उपयोग कर रहे हैं, तो उसके कारण जो भूमिगत जल का स्तर है उसमें लगातार गिरावट हो रही है। तो प्रश्न ये है कि भूजल स्तर में जारी लगातार गिरावट के संबंध में इसके प्रबंधन संबंधी उपाय बताइए। तो आइए शुरू करते हैं। भूजल स्तर का गहराता संकट भविष्य में पेयजल की उपलब्धता, खाद्य सुरक्षा, स्वच्छता, कृषि आदि के लिए बड़ी चुनौती उभर कर सामने आ रहा है। तो जो भूमिगत जल है हमारा, वो उसका प्रयोग कहाँ-कहाँ होता है हमने पहले भी देख लिया है। सबसे पहला उपयोग उसका है पेयजल के लिए। दूसरा खाद्य सुरक्षा, इस मामले में कि जब कृषि के लिए उसी जल का उपयोग अधिकतर किया जाता है तो उससे हमारी खाद्य सुरक्षा प्रभावित होगी। तीसरा है स्वच्छता, जल का उपयोग साफ सफाई करने में भी होता है और कृषि में तो महत्वपूर्ण है ही। तो भूमिगत जल का गहराता संकट भविष्य में पेयजल की उपलब्धता, खाद्य सुरक्षा, स्वच्छता, कृषि आदि के लिए बड़ी चुनौती के रूप में उभर कर सामने आ रहा है। इस संकट के समाधान के लिए भूजल का प्रबंधन बेहद आवश्यक है। उसके लिए कौन-कौन से उपाय किए जा सकते हैं, आइए इसके बारे में देख लेते हैं। पहला उपाय क्या किया जा सकता है? पहला उपाय ये है कि भूजल की दीर्घकालिक रूप से संरक्षणीय रखने के लिए भूजल के निष्कासन और उपयोग पर स्पष्ट और प्रभावी नीति बनाई जानी चाहिए। तो जो भूमिगत जल है उसके उपयोग के लिए दीर्घकालिक रूप से संरक्षणीय यानी कि संपोषणीय रखने के लिए भूजल के निष्कासन और उपयोग के लिए उस पर स्पष्ट और प्रभावी नीति बनाई जानी चाहिए, ताकि कोई व्यक्ति कितना यूज करेगा भूजल का, उसके लिए एक निर्धारित नियम होना चाहिए।
दूसरा है, खेतों में सिंचाई के लिए जल प्रबंधन तकनीकों को बढ़ावा देना चाहिए, जिसमें सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली का प्रयोग बढ़ेगा। तो ये भी महत्वपूर्ण है क्योंकि अधिकतर बहुत बड़ी मात्रा में जल जो हमारे कृषि कार्य में सिंचाई के लिए प्रयुक्त होता है, उसमें जल प्रबंधन तकनीकों का प्रयोग किया जाएगा तो पानी की खपत घटेगी। जैसे स्प्रिंकल सिंचाई, ड्रिप सिंचाई पद्धति, ये जो प्रणालियाँ हैं उसके प्रयोग से जल का जो संरक्षण है वो संभव हो सकेगा। तीसरा देखिए क्या उपाय किया जा सकता है, भूजल संसाधनों का प्रत्येक दो वर्ष में विभाजित आधार पर मूल्यांकन किया जाना चाहिए। तो जो हमारा भूमिगत जल का संसाधन है बहुत ही महत्वपूर्ण है, उसका प्रतिवर्ष दो वर्ष में इसका विभाजित आधार पे, क्षेत्रवार आधार पे मूल्यांकन किया जाना चाहिए कि कहाँ पे कितने जल की उपलब्धता है और इसका प्रयोग किस प्रकार किया जाना है। चौथा है चौथा है जल को समवर्ती सूची के अंतर्गत लाया जाना चाहिए। इसमें केंद्र और राज्यों के मध्य एक व्यापक कार्य योजना को विकसित करने में मदद मिलेगी और भूजल का बेहतर संरक्षण और प्रबंधन सुनिश्चित हो सकेगा। तो जब केंद्र और राज्य दोनों ही एक व्यापक कार्य योजना के तहत कार्य करेंगे कि किस तरह से भूजल को संरक्षित किया जाए और उसका प्रबंधन किया जाए, तो उसको संरक्षित करने में और भूजल का प्रबंधन करने में मदद मिलेगी। पांचवा क्या है? पांचवा है केंद्रीय भूजल बोर्ड द्वारा 2013 में भूजल के पुनर्भरण हेतु तैयार मास्टर प्लान का राज्यों द्वारा की गई प्रगति की समीक्षा की जाए। केंद्रीय भूजल बोर्ड है, उसके द्वारा कुछ प्रयास किए जाते हैं कि कैसे जो हमारा भूमिगत जल है उसका पुनर्भरण किया जाए। उसके पुनर्भरण के लिए ढेर सारी तकनीकें हैं, जैसे तालाबों में पानी, तालाब खुदवाना या वर्षा जल का संग्रहण करना, फिर या तो बड़ी इमारतों से जो जल है उसको कहीं भूमिगत स्टोरेज टैंक में इकट्ठा करना, ताकि जल के भूमि के अंदर जो जल का पुनर्भरण है वो होता रहे। तो बात यह है कि जो उपाय किया जा सकता है, केंद्रीय भूजल बोर्ड द्वारा 2013 में जो भूजल के पुनर्भरण हेतु तैयार किया गया था मास्टर प्लान, उसमें राज्यों द्वारा की गई क्या प्रगति है उसकी समीक्षा की जानी चाहिए। इसके अलावा सरकार द्वारा चलाई जा रही मनरेगा योजना और भूजल प्रबंधन के तहत किए जा रहे उपायों के मध्य समन्वय सुनिश्चित किया जाना चाहिए। मनरेगा योजना में तालाबों की खुदाई और पुनर्भरण का कार्य किया जाता है, तो उसमें क्या है, भूजल प्रबंधन के तहत जो कार्य किए जा रहे हैं उनके मध्य समन्वय स्थापित किया जाना चाहिए ताकि इस प्रयास को और भी बल मिले।
सातवां है, जल के उपयोग आधारित उद्योगों, भारी उद्योगों के नियमित निरीक्षण को संस्थागत रूप दिया जाना चाहिए। कौन से उद्योग जो जल आधारित उद्योग हैं आजकल, उस पे नियमित निरीक्षण होना चाहिए ताकि वो किस प्रकार से जल का उपयोग कर रहे हैं और उनका दोहन कैसे कर रहे हैं, उस पे एक निश्चित कार्य योजना बन सके। आठवां है, मानसून से प्राप्त वर्षा जल के संचयन हेतु रेन वाटर हार्वेस्टिंग तकनीक को बढ़ावा दिया जाए। तो जो हमारी परंपरागत प्रणाली थी, जैसे कुएँ, तालाब, ये जल के जैसे आदमी निकालता था, पानी प्रयोग में लाता था, तो ये सब ऐसे साधन थे जिनसे वर्षा काल में पुनर्भरण हो जाता था और भूमिगत जल का स्तर एक लेवल तक बना रहता था। लेकिन अब स्थिति ये हो गई है कि वर्षा जल सीधे बह जाता है या भाप बनकर उड़ जाता है। तो इससे बचने के लिए हमें जो मानसून से वर्षा जल का प्राप्त वर्षा जल मिलता है, उसका संचयन के लिए रेन वाटर हार्वेस्टिंग तकनीक को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। सभी जो सरकारी कार्यालय हैं वहाँ पे तो होना ही होना चाहिए। जो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स हैं वहाँ पे भी जल संरक्षण हेतु या जल संचयन के लिए रेन वाटर हार्वेस्टिंग तकनीक को बढ़ावा दिया जाना चाहिए। नौवां देख लेते हैं, देश के विभिन्न क्षेत्रों के समुदायों द्वारा जल स्रोतों को बनाए रखने, प्रबंधन करने, नए तकनीक के आधार पर संरक्षित और पुनर्जीवित करने के प्रयास भी किए जाने चाहिए। इसके अलावा पंचायतों, नगर निकायों और राज्य सरकारों को आपस में समन्वय स्थापित करके सामुदायिक भागीदारी के माध्यम से भूजल उपयोग के संबंध में जागरूकता फैलाए जाने की आवश्यकता है। तो जो हमारी पंचायतें हैं, नगर निकाय हैं और राज्य सरकारें हैं, उनको आपस में समन्वय स्थापित किया जाना चाहिए, समन्वय स्थापित किया जाना चाहिए। और जब सभी का एक सामूहिक भागीदारी या सामुदायिक भागीदारी होगी तो जो जल पुनर्भरण कार्यक्रम है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग तकनीक है और जो हम प्रयोग करते हैं भूमिगत जल का, उस पर एक कार्य योजना बने, आपसी सहमति बने कि किस तरह से हम उसका ऐसा प्रयोग करें कि आगे भी उस जल को पुनर्भरण, भूमिगत जल का पुनर्भरण हो सके। हमारे यूज में तो आए ही, आगे की पीढ़ियों के लिए भी उसकी उपादेयता बनी रहे। उपादेयता तब बनी रहेगी जब भूमिगत जल बचा रहेगा, क्योंकि ये सब खत्म होने वाले संसाधन हैं। अगर जो हम इनका बुद्धिमानी से प्रयोग नहीं करेंगे, विवेकपूर्ण प्रयोग नहीं करेंगे, तो ये सब ऐसे संसाधन हैं जो धीरे-धीरे समाप्त हो रहे हैं। इसकी सब, इसके लिए सबसे ज़रूरी ये है कि हर आदमी जागरूक हो कि किस प्रकार से हम जल, जो भूमिगत जल है, उसका अतिशय दोहन न करें। कंपनियों पे या बड़े उद्योगों पे एक का, उनकी निश्चित समीक्षा होनी चाहिए। और जो भूमिगत जल संरक्षण बोर्ड है, भूजल संरक्षण बोर्ड, उसके द्वारा भी सक्रिय कदम उठाए जाने चाहिए ताकि भूजल संरक्षण के संबंध में जो प्रबंधन है इसका आसानी से किया जा सके। तो दोस्तों, ये था हमारा पीसीएस सामान्य अध्ययन मुख्य परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण टॉपिक, भूजल स्तर में गिरावट और इसके प्रबंधन के उपाय। इसका pdf आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके pdf download कर लीजिएगा। आगे मैं और ऐसे ही वीडियो डालता रहूँगा। आप किसी अन्य विषय पे वीडियो चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो अगर जो आपको अच्छा लगा हो या आपके लिए उपयोगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।